Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. मद्धिप्रिदेश में खानून व्यवस्था को लेकर परिशान दिखाई दे रहा है मुख्यमंद्व शिवरा सिंग चोहान ने अप राग्यों के खिलाफ कड़ी कारवाई करने के निर्देश दिये. राजी के पुलिस अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के दौरान शिवरा सिंग चोहान ने चेतावनी देते हुए कहा कि उन्हें अप राग्यों के खिलाफ एक्शन दिखाई देना चाहिए. शिवरा सिंग ने पुलिस को निर्देश दिये कि हर जिले में आप राग्यों को चिन्हित करो और उनके खिलाफ ऐसी कारवाई करो कि उनकी कमर टूट चाहे. पुलिस अधिकारियों को साथ दिन का समय देते हुए शिवरा सिंग चोहान ने कहा जन्यता में सुरक्षा का भाव आना चाहिए. आटे की लोई को पानी में खोल कर देखा है आपने. खोल जाती है या वैसी की वैसी रहती है. घुल जाती है तो गेहू का शुद्ध आटा. और अगर नहीं घुलती तो वो आटा नहीं बल्कि प्लास्टिक है. ये कसोटी है सोशल मीडिया के आटे की गुरवत्ता को जाच पर निशाने पर है आशिरवाद आटा. दावा है कि आप आशिरवाद आटे की नहीं बल्कि प्लास्टिक की रोटी खाते हैं. क्योंकि आशिरवाद आटे की लोई पानी में खुलती ही नहीं. क्या पानी में गलना ही असली आटे की निशानी है? आजकल लोग आटा गूल्थने के बाद उसकी रोटी नहीं बना रहें, बल्कि उसे नल के नीचे धो रहे हैं। देख रहे हैं कि आटे की लोई पानी में घुलती है या नहीं। घर में आने वाले आटे को इस अगनी परीक्षा से गुजरना पड़ रहा है। एक नामी ब्रेंड आशिरवाद आटे को भी। सोशल मीडिया का दावा है कि आशिरवाद आटे की रोटी खाकर आपको अच्छी सेहत का आशिरवाद नहीं बलकि कैंसर की सौगात मिलेगी। लेकिन सवाल ये है कि क्या वायरल वीडियो में इस्तिमाल हुआ आटा वाकई आशिरवाद ही है। क्योंकि इस महिला ने पूरे वीडियो में कहीं भी आशिरवाद आटा दिखाया तो नहीं है। दूसरे वीडियो में आशिरवाद आटे की थैली दिख जरूर रही है। लेकिन उसमें भी आटा उसी थैली से निकालते हुए नहीं दिखाया गया है। और अभी इन्होंने भी चेक किया है, यह से निहीं भी चेक किया है। आशिरवाद आटे को प्लास्टिक आटा बताते इस वायरल विडियो ने सोशल मीडिया पर कहर मचा दिया है। लोग कह रहे हैं आशिरवाद आटा खाते हों तो ऐसे पता कर सकते हैं आटे में मिलावट। आशिरवाद आटा देखिए कैसा है, फिर भी ले रहे हैं आप लोग, जागो ग्रहक जागो आशिरवाद आटे में जहरीले प्लास्टिक पाउडर की मिलावट, जो कैंसर का खत्रा 100% बढ़ा देती है सवाल ये है कि क्या पानी में घुलना ही असली आटे की निशानी है, क्या शुद्ध गेहू का गुथा आटा पानी में घुल जाता है क्या वागई आशिरवाद आटे में प्लास्टिक मिला है, वाइरल विडियो में दिख रहा आटा पानी में घुल क्यों नहीं रहा है आटा इतना लजीला क्यों है कि वो रबड की तरहा खिच रहा है आटे की गुडवत्ता को परखने का ये तरीका पिछले साल दिसंबर से सोशल मीडिया पर वारल है तब News 18 इंडिया की टीम ने भी पड़ताल के लिए अपने हाथों से आशिरवाद आटे का रियालिटी चेक किया था वारल विडियो की तरह हमने भी आशिरवाद आटे को गूंत कर उसे पानी में घुलने की कोशिश की थी उसे खीच कर भी देखा था लेकिन हमारा पैकेट का आशिरवाद आटा तो पानी में गल गया तो क्या वारल विडियो में आशिरवाद आटा सिर्फ दिखाने के लिए ही था कंपणी से संपर्क करने के लिए हम कंपणी की वेबसाइट पर गए तो कंप्यूटर स्क्रीन पर सबसे पहले यही संदेश आया इस संदेश में लिखा है आपके आशिरवाद आटे में ब्लास्टिक बताने वाले वीडियो पर ध्यान न दे वीडियो में जिसे ब्लास्टिक बताया जा रहा है वो दरसल एक प्रूटीन है जो कि हर आटे में प्राकृतिक रूप से होता ही है FSAI के नियम के मुताबिक हर आटे में इस प्रूटीन का होना अनिवार रहे है देश का नमबार एक आटा होने के नाते हम अपने ग्रहाकों की सेहत और सुरक्षा को लेकर सजग है कहते हैं अन का अपमान ITC ने वारल विडियो के खंडन के लिए एक एड भी जारी किया है उनका कहना है आश्रवादाते में प्लास्टिक है मैं उन्हें बताना चाती हूं कि ये लचीला पदार्थ प्लास्टिक नहीं ग्लूटेन है यानि वीड प्रोटीन आटे के जिस लचीले पन को सोशल मीडिया पर प्लास्टिक बताया जा रहा है कंपनी के मुताबिक तो वो आटे में मौझूद प्राकृतिक प्रोटीन है तो क्या आटे का लचीला पन उसकी बढ़िया गुडवत्ता की निशानी है कहीं लचीला पन आटे का प्राकृतिक गुड़ तो नहीं यह जानने के लिए हमने प्लास्टिक के आटे की कुथी सुलजाने के लिए दिल्ली उनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट और फूद टेक्नोलोजी में असोसियेट प्रिफेसर डॉक्टर एरम राउ से बात की जसकी वज़े से वो जो है आपका ग्लुटिन बनता है दो प्रोटीन को मिला के ग्लुटिन बन जाता है जो की इनसॉलीबल एन वाटर होता है और वो उसी तरह से स्ट्रेच करता है जैसाब की च्विंगम करती है लेकिन फिर हमारा आठा पानी में क्यों घुलने लगा तो इस पानी डाला होएगा कि इस व्यार्टे में प्लास्टिक होने की वारं भाबर बिल्कुल गलत-साबिथ हुई है किया बिहार के से हैस्शा में एक सथ्दुटर्वार्श में ट़र्श की रॉष्णी में एक आव्येक इक हला क्यात ह tut है । ॐ इच्वहाए है में जलती हुई टॉर्च लिये थी आरोपे की टॉर्च की रोष्णी में ही अस्पताल के सफाई करमचारी ने घायल महिला के हाथ में टाके लगाए बताय जा रहा है कि महिला एक सड़क दुर्षटना में गंपी रुप से घायल हो गई थी लेकिन ओपरिशन थेचर में दो दिन से लाइट नहीं थी ऐसे में अंधेरे में ही मरीजों का इलाज किया जा रहा था लेकिन आरोफ है कि अस्पताल प्रबंदाने से गंभीरता से नहीं लिया इसलापरवाही पर जब अस्पताल के ही डॉक्टर से बात की गई तो अपनी जिम्मेदारी से पला जहरते नजर आए इस संबंद में जब अस्पताल के सिविल सर्जन से फोन पर बात करने की कोशिश की गई तो पता चला कि वो बाहर गए हुए थे उतरप्रदेश के बारा बंकी में केशो शर्मा नाम का एक छात्र अपने मोबाइल फोन पर अपने बैंक अकाउंट में साढ़े 5 करों से ज़्यादर रुपए जमा होने की जानकारी देने वाला एक SMS दिखाने रगा लेकिन केशो का दावाए कि कुछी देर बाद उसके अकाउंट में एक भी पैसा बाकी नहीं बचा क्योंकि पहले तो केशो को अपने बैंक अकाउंट में 5 करों 55,555 रुपए जमा होने का मैसेज मिला अचानक इतने पैसे जमा होने से वो हरान रहे गया हाला कि जल्द ही ये हैरानी परिशानी में बदल गई क्योंकि चंद घंटे बाद ना सर्फ केशो के खाते में जमा रकम वापस हो गई बलकि उसका अकाउंट बैलेंस भी जीरो हो गया हाला कि बैंक के कस्टम केर ने गलिती सुधाने का भरोसा दिया लेकिल केशो के फटा को बेटे की पढ़ाई के लिए रखे पैसो की चिंता सता रही है मध्य प्रदेश में दहेश ने मिलने पर एक महिला को 38 दे द्याकर अक्या मध्य उत्तर प्रिदेश बुलंद शहर में एक निर्वाणा धीन इमारत की गिरने से उसके नीचे दब कर छे लोग घायल हो गये उत्तर प्रिदेश के नौइटा में एक चोर घर के बाहर खड़ी नई नवेली फॉर्चुनर कार को कुछ ही पलों में चुरा कर ले गया जमु कश्मीर में बाला कोर्ट सेक्चर में पाकिस्तान की तरफ से जारी फाइरिंग में एक ही परिवार के पांच लोगों की जान जाने के बाद इलाके की लोगों ने देहशत में राद काटी उत्रफिश की गॉंड़ा में एक महिला ने आरोप लगाया कि एक मुस्लिम और दो बच्चों के पिता ने अपना धर्म और शादी शुदा होने की बाद छिपा कर उससे मंदिर में शादी कर ली और चार महिने तक उसका रेप किया उत्राखन सिक्षा विभाग और मदर्सा बोर्ड ने फैसला किया कि इस साल से मदर्सों में होने वाली परिक्षाओं को सरकारी कॉलेजों में कराया जाएगा जार्खन के हजारी बाग में एक महिला का सिजर कटा शव बरामद होने के बाद हरकम्प मच गया मुंबई में इंडियन डेंटल अस्विएशन के आयोचित एक कारकर में मुह के कैंसर के कारण और उनसे बचाओं के उपाई लोगों को समझाए गए बिहार के समस्तिपूर में ट्रेन नहीं रुखने की वज़े से एक महिला चलती ट्रेन से कूट कर गंभी रूप से घायल हो गई उत्तरफिदेश के वारांसे में मुस्लिम महिलाओं ने तीन तलाग के बिल समर्थन में मार्च निकार के मुस्लिम परसनल लौबोर्ट का पुतला फुका अस्ट्रेलिया के डार्विन शेहर में आए चकरवाती तूफान मांक्स से 20 हजार से ज्यादा घरों को नुकसान पहुचा है साथी हजारों के संख्या में पेड़ भी उखड़ गए अमेरिका के दक्षर कैलिपूर्णिया के एक शॉपिंग मॉल में एक आदमी न अपनी पूर्व बतनी के हत्या करके खोद को भी गोली मारकर आत्म हत्या की कोशिश की पुर्वोतर चीन के जिलिन प्रांस में हर साल मार्च के महीने में बर्फ से जमी जील पर एक खटा होने वाले दुरलब प्रजाती के प्रवासी पक्षी दुनिया भर से उन्हें देखने आए लोगों के आतकृष्णर का केंद्र बन गए अस्ट्रेलिया की विक्टोरिया में जंगल में फैली आग के रिहाईश इलाके में पहुशने के बाद उसकी चपेट में कई घर आ गये जिसके बाद आसपास के इलाके को खाली करवा दिया किया संसद में आज फिर हंगा में ख्यासार है लोग सबा में आज टीडिपी और वाईसार कॉंग्रेस के तरफ से अविश्वास प्रस्ताव पेश किया जाएगा की तरफ सर्कार को पर दो अपशी नहीं विश्वास तो हाई नहीं अब लोग अभी ही तह जी चाहता हूं जही धर जहासे कर hairs है जो बीजेपी Messy कि एजे उन के पार में जाया जाएंग। मिशल मिया में चाहता हूं कि Joop ओंडो ऑगा तो पक्का यह जीतेंगे वो सकते सरकार गिर भी जाए राष्टिय जनता दल जो नो कन्फिडेंस मोशन लाया गया है सदन में सरकारी खलाप हम लोग जो है उस विश्वास पस्ताप के पक्स में है खड़े भी हुए थे आगे भी खड़े होंगे कि यह सरकार देश में जो भी जहां से अ पासवान का दावा है कि बीजेपी में सुशीन मोधी रामकृपाल यादो शहनवाज हुसेन जैसे से और परनेता है लेकिन पार्टी मेंन की आवाज दबी रह जाती है जो मास परसेप्सन है मानिटी के सम्मंध में दलित के सम्मंध में उसको खाली बदलने की आवस्यक्ता है अब भोदा क्यां कि इन लोग की आब रह जाती है और कुछ लोग बोलते हैं वो अब आज मुखर हो जाता है जरूरत है कि उन लोगों को भी कि उन लोगों का भी आज आ गया आना चाहिए दिली के तुगलकाबाद गाउं में बिधिरात एक पबार के गोदाम में भीशोर आख लग गई आज से कोई जन्हानी तो नहीं हुई लेकिन लाको रुपय का सामान चल कर राक हो गया मौके पर पहुची फायर बिगेट की दस गाड़ियों ने करीबन तीन घंटे की मशक्कत की बाद आग पर कापन पाया आश्रंका जताई जारी के आग शौर सरकिट की वज़े से लगी फिलाल पुलिस आग लगने की घटना की जाच कर रही है एमिनस प्रमुख राज शाकरे ने बिजेपी और खास्तोर पर पिया मोधी पर तीके हम लेखिये राज शाकरे ने आरोप लगाया कि बिजेपी राम मंदर के बहाने देश में एक बार फिर सेहिंसा करवाना चाहती है मुंबई के श्रिवाजी पार्क में एक जल सभा को संबोधित करते हुए राज शाकरे ने आरोप लगाया कि अपने चुनावी फाय देखे लिए बिजेपी देश में हिंदू मुसल्मानों के बीच दंगल कराने की फिराक में है इसलिए देश के हिंदू और मुसलिम भाय सावधान रहे इतना ही नहीं राश्टाकरे ने दावा किया कि अब मुदी मुख भारत देश की जरूरत बन गई है क्योंकि उन्हें देश से ज्यादा गुजुराग की चिंता रहती है भारता मदे धार्मीक दंगली घडवले जाती है हिंदू बुसल्मानाद मदे दंगल घडवली जाई ली और दंगल घडवले अचा सर्वाध प्रमु महत वाचा कारण करती है इसलिए राम बंदिर नमो कश्मे के पुंच के बालकोर्स एक्ष्रमे एक व्यक्ति ने पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया तो उसे घेर कर खड़ी भीड ने भी ऐसा ही किया भीड रिहायशी लाके में पाकिस्तान की गुलापारी से नारावत ती जिसके चपेट में आकर एक ही परिवार के पांच लोगों की मौत हो गए जिसके बाद गाउवाले एक जगह एक खटा होकर पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाने लगे पाकिस्तान एक बार फिर युद्व विराम को लंगहन किया जिसके बाद इस गाउव पर मोटार के गोले गिरने लगे एक गोला सीधे इस घर पर गिरा जिससे एक ही परिवार के पांच लोगों की मौत हो गई बंबारी में दो बच्चियां भी जखमी हो गई मकान को भी जबर्दस नुकसान पहुचा दिवारें और चट तक तूट फूट गए एक साथ पांच जनाजा उटने से गाउं में मौत का मातम पसर गया सब परिवार खत्म हो गया जिसके पीछे कोई इसका देने वाला नहीं खाने वाला नहीं नारास लोकों ने पाकिस्तान को मूत और जवाब देने की मांग की और भारती सेना ने रविवार के सुबैसे शुड़ हुए युद्वराम उलंगन का जबर्दस जवाब दिया हाला कि पाकिस्तान के इस हरकत के कारब भारत के पांच जवान भी जखमी हो गया लेकिन भारती फॉज की जवाबी कारवाई से पूरा इलाका थरा गया सेना ने इस इलाके को निशाना बनाये जाने पर पाकिस्तान पर ट्वीट करके भी पलटवार किया आज का युद्वराम उललंगन बड़ी चिंता की बात है पाकिस्तान नियंत्रन रेखा के 3-4 किलोमेटर अंदर तक नागरे के लाकों में बेगुनाहों को निशाना बना रहा है जहां सेना की तनाती भी नहीं है ना कोई साजो समान ही लगा है हमारी फॉज भी मुगतोर जवाब दे रही है कई सालों से हम देख रहे हैं कि उस सीसपायर को तो अब सेर्फ कागजी सीसपायर रखा गया है नाखरी के लाखे को निशाना बनाये जाने पर केंदری मंत्री जितेन सिंग्ग ने पाकिस्तान को अंजाम भुगतने की चेतअड़नी भी दी इन सब बातों का संग्यार रक्षा मंत्राले भी लेता है, जवाबी कारवाई भी हो जाते हैं पाकिस्तान की गोलबारी का शिकार बने गाउं का मुख्य मंत्रे महभूबा मुफ्ती भी दौरा करेंगी अमेरिका ने एक बार फिर पाकिस्तान को सख से चेताफनी देते हुए का कि अगर पाकिस्तान ने तालिबान और दूसरों आतंकी संग्चनों पर कारवाई नहीं की तो अमेरिका को ये काम खुद करना पड़ेगा अमेरिका ने कहा कि बारबाद चेताफनी के बावजूद पाकिस्तान ने आतंकिों के खिलाव कारवाई नहीं की अमेरिका की तरफ से ये सखत बयान अमेरिका की उपराश्पती माइक बेंस और पाकिस्तान की प्रधान मन्त्री शाहिद खकान अबासी के मुलाकात के बाद आया बिहार के सहरसा के सरकार इस्पताल में टॉर्च की रोशनी में एक आदमी एक महिला का इलाज करता दिखाई दिया जो आदमी इस महिला का इलाज कर रहा था वो अस्पताल का सफाई कर्मी बता जा रहा है इस घटना को वहां मौजूद किसी ने अपने मोबाइल पर रिकॉड कर लिया जिसमें साफ दिखा कि ऑपरिशन थेटर में बेसुत पड़ी जखमी महिला के पास तीन औरते खड़ी थी जिनमें एक महिला हाथ में जलती हुई टॉर्च लिये थी आरोपे की टॉर्च की रोश पेज़ी गाल लाएंट थी अरosa अंधेन में मरीज़ों का इलाज किया जा रहा था लेकिन आरोप है करे इस साफ अंने से दोक्तर से बात की गई तो अपनी जिम्मेदारी से पलाज हाड ते नजर आए इस संबन्द में जब अस्पताल के सिविल सर्जन से फोन पर बात करने की कोशिश की गई तो पता चला कि वो बाहर गए हुए थे पाकिस्तान में भारती उच्चायोग के अधिकारियों के साथ बसलूकी का सिलसला जानी है सूत्रों के मताबिक इसलामाबाद में रविवार क उच्चायोग के सेकेंड सेकेंट्री की गाड़ी पर अग्यात लोगों ने उसका पीछा किया और विडियो बनाया इसके अलावा उच्चायोग के चार अधिकारियों का भी कुछ अग्याद मोटर साइकल सवारों ने पीछा किया इतना ही नहीं भारती उच्चायोग की वेबसाइट को रुक रोक कर ब्लॉक करने का मामला भी सामने आया इस मामले को लेकर भारत में पाकिस्तान की विदेश मंद्फराले के सामने अपना विरोध भी दर्ज करवा दिया है निर्मार को लेकर श्रिया वक्फ बोर्ड की चेर्मेन सहीद वसीम रिजवी ने कॉंगरस अध्यक्ष राहुल गांधी को चिठ्थी लिखे रिजवी ने अपनी चिठ्थी में राहुल गांधी से अपील की कि वो मंद्र निर्मार के लिए पानून बनाने में सरकार का समर्थन करें रिजवी ने चिठ्थी में राहुल गांधी को पंडित जी संबोधित करते हुए लिखा कि कॉंग्रेस ने ही ताला खुलवा कर इस समस्या को बढ़ाया है और उसके बाद हुए दंगे फसाद के लिए आपकी पार्टी जम्यदार है ऐसे में आप ही अयोध्या में राम मंदिर और लखनों में मस्जिदे अमन के लिए केंद्र सरकार से अनुरोध करें से में राम मंदिर का निर्मालों कि जडि ओडिनियंस के दौरा होता है पारलेमेंट रिजूरी सहले के द्वारा होता है आम सहमती के दौर होता है अथ्वा संगर्वर्ण के दौरा में लिए एक बात सुनेश्चित है जो महन्भागवजी ने कहा बाद में संग के प्रटिंधी सभा के बाद भाया जी जोशी ने कहा था कि जन्म अस्थान पर राम मंदिर का ही निर्मान को पूर्ट के सम्मुक राम जिनम मुनी का मामला है और जो सुप्रिम कोड का फैश्रा होगा सभी उसको श्वीकार करें और यह अब किसी भी रूप में राम का नाम लेकर के भाजपा की भाजपा की नईया डूगने से नहीं बस सकती है उनके को कर्मूं का भार इतना बड़ा हो गया है कि उनकी नईया को दूगना ही डूगना है हर्याना के सोनीपत के राइ इंडस्ट्रिल एरिया की एक फैक्ट्री में लगी भीश और आग को फायर ब्रिकेट के कर्मचारी बुझाते नजर आए बताय जा रहा है कि इस फैक्ट्री में पेंट बनाने का काम होता था जिसमें आग लगने से छे मज़दूर जुलस गए जिनने इलाज के लिए रहतक PGI रेफर किया क्या पेंट फैक्ट्री में आग लगने की सूशना मिलते ही फायर ब्रिकेट के कर्मचारी फॉरल मौके पर पहुचे और आग बुझाने में जड़ गये फैक्ट्री का गेट तोड़ने के लिए फायर ब्रिकेट कर्मचारीयों को मशीन की भी मदद लेनी पड़ी आग इतनी भीशन थी कि इस पर काबू पाने में दमकल करने को घंटों मशक्कत करनी पड़ी और दिली से भी फायर ब्रिकेट की गाड़ियें मंगानी पड़ी यहां से एमबुलेसन को ले गी थी जो सिवल हॉस्पिटर सोनी पत में पेजा गया है इस घटना की बाव से फैक्ट्री मालिक फरार बताय जा रहा है जिसी पकड़ने के लिए पुलिस ने कारवाई तेज कर दी हाला कि फैक्ट्री में आख लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया हन्वारा में सेना ने सेक्डों साल पुरानी मा काली के मूर्ती के स्थापना की जमो कश्मीर के हन्वारा में नवरात्र के पहले दिन 36 साल पहले हटाई गई मा काली की सेक्डों साल पुरानी मूर्ती को सेना ने फिर से भद्रकाली मंदिन में स्थापित किया उत्तर प्रदिश के आगरा में एक 8 साल की मासूम बच्ची के आपरहर रेप और हत्या के आरोप में एक लौक चात्वर को गरफतार किया गया बियार के गोपाल करच में पत्ती से विवाद के बाद अपने तीन बच्चों को जहर देकर उनके हत्या करने के आरोपी महिला को पुलिस ने गरफतार कर दिया मद्रप्रदिश के सिवनी में एक टीचर पर पाच्वी क्लास में पढ़ने वाली बारा साल की मासूम बच्ची के रेप का आरोप लगने के बाद उसे गिरफतार कर लिया गया उतर्प्रदिश के मौँ में जमीनी विवात को लेकर कुछ दबंगों ने एक परिवार के चार लोगों को नोगे की रौट से पीटकर अदमरा कर दिया उतर प्रदेश के कास्त्रा में पुलिस ने एक ऐसे आदमी को गिरफ़तार किया जिसने कर्ज और गर्जदारों से बशने के लिए खुद ही अपने अपरहन की साजुश रची थी उतर प्रदेश के कासगंज में गाउंवालों और बदमाशों के बीच हुई मुढ़ेड में दो शातिर बदमाशों की मौत हो गई रजसान की श्री गंगानगर में खेट से बुराने और जंग खाए दो बं मिलने से इलाके में संसनी फैल गई उतर प्रदेश के अमेठी में एक महिला दारोगा पर उसे लिफ्ट देने से इंकार करने वाले एक लूडर चालक को जारू से पीतने का रोप लगा उतर प्रदेश के जासी में बेखौफ चोर सीस्टीवी कामरे लगे होने के बावजूद एक कपड़े की दुकान का श्टर तोड़कर कैश और लाखों के कपड़े चुरा कर ले गए मध्यप्रिदेश के मुख्यमंस्री शुवरा सिंग चोहान ने पुलिस मेहकमे को महिलाओं से बसलुकी करने वाले गुंडो पर सख्त कारवाई के दुदेश दिये महराज के ठाड़े में उलहास नगर में रिहाईश इलाके में एक तेंदुए की दिखने के बाद इलाके में हर कंप मच गया पाकिस्तान में भारति चायोक के अधिकारी से फिर से बसलुकी करते हुए उनकी कार का पीछा कर दे उनका वीडियो बनाने का मामला सामने आया अमेरिका ने पाकिस्तान कुछ एतावनी दी कि अगर उसने तालिबान और दूसरा आतंकी संगचनों के खिलाव सख्त कारवाई नहीं की तो अमेरिका खोद इन आतंकी संगचनों पर कारवाई करेगा राशपती चुनाव में रूस की जनता के जबर्दस समर्थन के बाद ही बलगी में पुतिन चौथी बार रूस के राशपती चुने गए रूसकी एक एजंसी ने दावा किया कि केंज़ी चुनाव आयो की विडियो पोर्टल पर राश्पती चुनाव को प्रभावित करने के लिए कई दर्जन साइवर हम लेखिये गए लेकिन सभी को नाकाम कर दिया क्या मुअब शमी ने दावा किया कि उनके ऑपर एक भी आरोप अभी तक साबित लहीं हो पाई ओम में शमी ने और अरोप लगाए कि उनकी पतनी हसीन जहान उनकी क्रिकट करियर को खत्म करना चाहती है शमी ने BCCI से भी अपील की कि वो मैच फिक्सिंग के आरोपों को जल से जल उसकी जाच कराएं ताकि वो अपना खेल फिर से शुरू कर सके इस वीच कॉलकरता पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम रवीवार को शमी के घर अम्रोहा पहुची और परिवार की लोगों से बंद घर में पूस्ताच की गई दूसरी तरफ हसीन जहां भी आज कॉलकरता में कोट में अपना बयान दर्ज खड़ा सकती है कि उत्रप्रदेश की फटेपुष जिले में पीएसी के एक जवान के घर में बच्रंग दल और विश्व हिंदू परिशत के कारकरता हंगामा करते दिखे उनका आरोप है कि जवान के घर में वर्ड विजन नाम की संसा के कारकर में लालश देकर धर्म परिवर्तन कराए गय जिसे रोकने के लिए बहुत से लोग पीएसी जवान के घर में हो रहे कारकर में पहुच गए वहां मौझूद और बच्चों ने इसका विरोध किया तो उन्होंने हंगामा कर दिया लेकिन और तो ने धर्म परिवर्तन कराने के आरुफों को गलत बताया तब तक हंगामे की खबर पाकर पुलिस भी वहां पहुच गई हंगामा कर रहे लोगों को रोकने के बजाए पुलिस अधिकारी अपने घर में कारक्रिम करा रहे पीएसी जवान पर ही परसने लगे और इसके बाद जवान के घर में बाइबल और भजन पढ़ रहे बच्चों और महिलाओं को वहां से जाने को कह दिया किया लेकिन बच्चरंग दल और विश्चु हिंदू परशत के कारकरता उन्हें पीएसी जवान को उसके घर के बाहर गेर कर सवाल जवाब करना शुरू कर दिया हाला कि पीएसी जवान ने बाइबल दिखा कर वहां सर्फ भजन होने की जानकारी दी लेकिन हंगामे बास अडे रहे उनका आरोप्ता कि इस मकान में लालज देकर धर्म परिवर्दन कराये गया हाला कि पुलिस को ऐसे सबूत नहीं मिले पुलिस मामने की गैराई से जाच करने में जुटी हुई है हाला कि हंगामा करने वालों ने तब ही अपना विरोध बंद किया जब उनके कहने पर पीएसी जवान जैश्री राम के नारे लगाने को तयार हो गया झाल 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 झाल